हेलो फ्रेंड, आज मैं आंवले से बहुत ही न्यू और टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं। इस आंवले का टेस्टी रेसिपी बना के आप वन ईयर तक स्टोर करके रख सकते हैं। मेरी गारंटी है, बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर वॉच करना, कहीं मत जाना। तो चलिए मैं आंवले को काट लेती हूँ, अच्छी तरह से काट के आंवले को धुल ली हूँ और इसमें मैं हल्दी पाउडर और नमक ऐड कर लूँगी। नमक आप स्वादानुसार ऐड करिए, कम बिल्कुल भी मत ऐड करना। तो हल्दी पाउडर ऐड कर लिए हैं, थोड़ा से नमक ऐड कर लिए हैं। नमक चलिए और मैं ऐड कर लेती हूँ, भी कम है तो नमक भी और ऐड कर लेते हैं अच्छी तरह से। और इसको नमक ऐड करके एक बाउल में स्टोर करने के लिए दो दिन के लिए रख दीजिए। आज जैसे रख रहे हैं तो कल रख दीजिए, परसों इसको बघार दीजिए, फैला दीजिए बाहर सूखने के लिए। इसका जो जूस बचे उसमें थोड़ा सा तेल डाल करके उसको रख दीजिए और इसको अचार लपेटते समय उपयोग कर लेना। तो चलिए मैं आगे बहुत ही न्यू ट्रिक बताऊंगी। तो देख सकते हैं डिब्बे में स्टोर कर दी हूँ और इसमें ऊपर से थोड़ा सा नमक लगा दी हूँ ताकि इसका जो आंवला है ख़राब ना हो। और इसको कल मैं फिर से इसको चला दूँगी थोड़ा से। चलिए ढक्कन लगा के रख देते हैं उसको। और चलिए यहाँ पर मैं मिर्ची ली हूँ, हरी मिर्ची, और देख सकते हैं इसको अच्छी तरह से मिक्सर जार में पीस ली हूँ। और पीस के इसको एक दिन सुखा लेना है और इससे बहुत टेस्टी अचार बनता है। बिल्कुल न्यू ट्रिक से आप बनाइए और टेस्टी अचार सालों साल खाइए स्टोर करके, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ पर मैं मसाला ली हूँ मेथी, तो कोई कोई मेथी नहीं डालते हैं अचार में, करेल नहीं डालते हैं, तो मेरी ट्रिक से आप बनाइए, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होने वाला है और बहुत ही टेस्टी अचार। आप ऐसा अचार बार बार बना के खाएंगे। तो देख सकते हैं मैं मेथी, जीरा, करेल, धनिया सारा मसाला ऐड करती हूँ और देख देख सकते हैं ली भी हूँ। और इनको चलिए मैं गैस ऑन करके कढ़ाई पे भून लेते हैं। तो गैस ऑन कर लिए, कढ़ाई रख लिए हैं। अब चलिए धनिया भून लेते हैं पहले। और धनिया को ब्राउन होने तक भूनना है। इतना आप बिल्कुल इजी ट्रिक है, आप बिल्कुल बना सकते हैं, बिल्कुल आसान ट्रिक है अचार बनाने की, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और सालों साल बिल्कुल स्टोर करके खाइए, बहुत ही टेस्टी अचार। आपके घर में मेहमान भी आएंगे, वो भी पूछेंगे आपने कैसे ये अचार बनाया, बहुत ही टेस्टी है, वाह। तो देख सकते हैं धनिया मैं भून ली हूँ। अब मैं भून रही हूँ जीरा, और जीरा को भी हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है। ऐसे ही सारा मसाले को भून लेना है, धनिया, जीरा, करेल, मेथी। तो मेथी दाना आप लोग देख सकते हैं, अगर उसको भूनो तो कितना बढ़िया खुशबू आता है। और आंवले का अचार बिल्कुल स्वादिष्ट रहता है, बिल्कुल सर गर्मियों में तो आप बिल्कुल दो पीस खाइए और बिल्कुल तरोताज़ा हो जाएं। आपको गर्मी महसूस होती है तो एक दो पीस आंवले खा करके अचार को और पानी पी लें, बिल्कुल ठंडक महसूस होने लगता है। तो बहुत ही न्यू ट्रिक से आप बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी। और ये सौंफ है, ये भी ठंडक पहुंचाती है, जीरा भी है, वो भी ठंडक पहुंचाता है। तो बात ही क्या है, गर्मियों में तो बिल्कुल भी अचार बिल्कुल आंवले का ही खाना चाहिए और बिल्कुल एकदम स्वस्थ तरोताज़ा महसूस करेंगे।
तो मसाले मैं भून ली हूँ और हल्का ब्राउन होने तक सब भून लेना है। अब देख सकते हैं मेथी दाना भी मैं भून रही हूँ, इसको भी हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है। जब कलर चेंज हो जाए, हल्का सा ब्राउन हो जाए, तभी आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया मेथी का और ये पक गई है। तो इसको भी मैं चलिए निकाल लेते हैं और थाली में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब इसको मैं ठंडा होने देती हूँ, पंद्रह से बीस मिनट तक ठंडा हो जाए। इसके बाद मैं इसको पीसूँगी मिक्सर जार में। तो चलिए मैं करेल भून लेती हूँ तब तक। तो करेल भी भून लेते हैं। करेल भी चिट चिट की आवाज़ करने लगता है, तब आप जानिए कम से कम पाँच से सात मिनट तक इसको भूनिए, तब तक में चिट चिट की आवाज़ करने लगता है, उससे पता चल जाता है कि ये पक गया है। तो करेल भी पक गया है, एकदम से रेडी हो गया है, देख सकते हैं। अब देख सकते हैं मैं अचार सुखाने के लिए डाल दी थी, तो इसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर दिए हैं जो जूस बचा है, तो इसको जूस को मैं इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं, देख सकते हैं। और इसमें ट्रांसफ़र कर लिए हैं। तो चलिए लहसुन ले लिए हैं, छील के पीस ली हूँ, यहाँ तेल ले ली हूँ और ये मसाले मेरी तैयार हैं जो बनाई हूँ। और देख सकते हैं ये मिर्ची जो सुखा ली हूँ, बढ़िया से मिर्ची सूख गई है एक दिन में, अच्छी धूप थी। अगर धूप कम है या कम लग पाती है तो एक दिन और सुखा लीजिए। और आंवला देख लीजिए बढ़िया से सूख गया है, मैं दो दिन आंवले को सुखा ली हूँ। जैसे आज मैं सुबह इसको डाल दी हूँ सूखने के लिए, तो इसके बाद आज सुखा ली हूँ पूरा दिन और कल सुखा ली हूँ और परसों के टाइम में इसको मैं बना रही हूँ। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया अचार है। तो इसमें चलिए मैं पहले लहसुन ऐड करती हूँ अच्छी तरह से। और फ्रेंड यकीन नहीं मानेंगे, इतना ही नहीं है आंवला ही नहीं है, इसमें आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम जैसे बहुत सारे पोषक तत्वों का खजाना है। यह आंवले का अचार बस दो पीस खाइए, गर्मियों में बिल्कुल तरोताज़ा महसूस करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं मसाला ऐड कर ली हूँ। अब ऐड कर रही हूँ मिर्ची। और मिर्ची ऐड करने के बाद देख सकते हैं मिर्ची और मैं ऐड कर लेती हूँ, थोड़ा सा कम है। और बढ़िया तीता चटपटा अचार बिल्कुल बिल्कुल टेस्टी बनेगा फ्रेंड, आप यकीन मानिए ऐसे ट्रिक से ज़रूर बनाना। तो यहाँ पर मैं ऐड कर लेती हूँ जूस। तो आंवला जूस जो बचा था वही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो अलग से मैं जूस नहीं ली हूँ, जो अचार बनाई थी तो एक बार नमक और हल्दी पाउडर लगा के रखी थी, उसके बाद ये जूस निकलता है। एक दो दिन के लिए रख दोगे तो ये जूस निकल आता है। तो जब सुखाने के लिए फैला दोगे अचार को तो वो जूस बचता है ऑलरेडी, तो उसी से मैं इसमें चलिए बना रही हूँ अचार। और देख सकते हैं तेल भी ऐड करके बढ़िया से मसाला मिक्स कर ली हूँ। और नमक मिक्स करने की ज़रूरत नहीं, नमक पहले से मिक्स है, हल्दी पाउडर पहले से मिक्स है और बढ़िया अचार बन के रेडी है। तो इसमें मैं थोड़ा से तेल नीचे डाल देती हूँ। कोई भी बर्तन में अचार रखें उस बर्तन में थोड़ा से तेल ज़रूर पहले ऐड कर दें और अच्छी तरह से घुमा दें। तो चलिए देख सकते हैं मैं आंवले का अचार बना के एकदम से रेडी कर ली हूँ और कितना बढ़िया देखने में लगता है फ्रेंड।
तो कम से कम चार से पाँच दिन बाद ये अच्छा थोड़ा से उठ जाएगा, अच्छा बढ़िया हो जाएगा। अभी सूखा है तो ताज़ा हो जाएगा एकदम से बढ़िया सा और एकदम टेस्टी अचार बन के रेडी हो जाएगा फ्रेंड। तो प्लीज़ वीडियो कैसे लगा, चैनल पे नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट।